वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते आज ज़े दी एहे कटना है एक अजेहे गुरु सिख दी जिस दा एक हंकारी होई व्यक्ति दुवारा बेश्ती किती गई उस्तों बाज जो होया उस हंकारी होई व्यक्ति दी जिन्दगी दे विच ओहो सुन के तुसी हैरान हो जाओगे एहे कटना उत्राखन दे रैन वाले एक अमेर शाहुकार व्यक्ति दी है पेंड़ दा सब्तों मीर आदमी होन दे कारण उसनु अपने आप दे बहुत हंकार सी पेंड़ दे विच उस दी बहुत चल दी सी क्योंकि उसनु लगदा सी कि ओहो अपने पैसे दे दम दे कुझ भी कर सकदा है ओहो अपने खेतांचे काम करनवाले मजदूरां दे नाल बहुत बुरा विवार करदा सी इक बार पेंड़ दे बहार एक सांत कुटिया बना के रैन लगे ओहो सांत गुरु दे नाम दे विच लेन रहन दे सी अते ओहो अपना ज्यादा समा वाहे गुरु सचे पाशा जी दे नाम दे विच बतीत करदे सी बहुत लोग ओना दे दर्शन करन लेई आउन दे सी अते कई लोग तां ओना तो आशिरवाद भी लेन दे सी ओहो सांत महापूर्श पिंड विच जाके किसी एक कारदे विच ही परशादा शक्या करदे सी ओना नू जोवी खांदे ले मिलदा ओहो वाहे गुरु सचे पाशे जी दा नाम लेके खाल लें दे सन एक दिन पेंड दे विच शहर करदे करदे ओहो सांत उस व्यक्ति दे खेतां दे कोल दी जा रहा सी तां उन्ना ने देख्या कि ओहो व्यक्ति मजदूर नू बहुत बुरी तरां कुट रहा सी ओहो मजदूर दे वार वार माफी मंगन ते वी ओहो व्यक्ति उसनू कुट दा जा रहा सी अते उसनों गाणावी दे रहासी उस सांत महापुर्षा तों एहे साब देख्या नहीं गया सांत महापुर्ष उस व्यक्ती दे कोल गे उस मजदूर नो कुटन दी उस व्यक्ती तों वजा पुछन लगे ओहो व्यक्ती गुसे दे वीच सी अते हो सांत महापूर्शा नो कैन लगया कि बाबा एह साधा आपसी मामला है तुँ जाके अपना काम कर उस व्यक्ति दे एह कोडे बोल सुन के सांत महापूर्श शांत रहे क्यूंकि ओह बोत शांत सुबा देसी संता ने उस व्यक्ति नो मुस्कराउंदे होई केहा कि बेटा तु तन दोल्त दा एना हनकार ना कार इनसान अपने नाल कुझवी नहीं लैके जान्दा एह साब इत्थे ही रह जान्दा है संता दिया एह गल्ला सुन के ओहो व्यक्ति पाड़क गया कि बापा है मजदूर तेरी तरा फ्री दे खान दे आदी हो गईने तु भी बिना कोई काम किते सारा दिन बास कुमदा रहन्दा है अते बिना काम किते रोटी खान्दा है तेनू एह साब पाचदा के में है तेनू शर्म नहीं आउंदी ओहो सांत माहा पूर्ष इस गالतों भी शांत रहे पर उनाने कहा कि देन वालाता ओहो परमातमा है असी सारे उस दा ही दिता होया खान्दे हां ओहो साबनू दिनदा है अते सारे आंदी सुनदा है अते एहे कह के सांत महापूर्ष उठों चले गे उस राद नू पिंड़ दे विच इन्नी तेज तुफान आया कि उस व्यक्ती दी सारी फसल बरबाद हो गई अते आस्मानी बिजली डिगन दे कारन उस दे कारदा काफी नुकसान हो गया पर हैरानी दी गालता इह सी कि इस तुफान दानुकसान सिर्फ उस व्यक्ती दे खेतां चाहते उस दे कारदे विच ही होया पर उस नू समझ आ गया सी कि इह साब कुछ क्यों होया पर जदों तक कोहो संत महापूर्शा दे कूटिया ते पोँचिया तां उसनों पता लगया कि सांत महा पूर्षतां उसे शाम नो ही इस पिंड़नों छाट के चले गे सी हुन उस व्यक्ति दे कोल पे शतावेतों इलावा होर कुझ भी नहीं इस तरह दी वीडियो देखन दे लेई साड़े चैनल नो सब्सक्राइब कर लवो कमेंटां दे विचे वाहे गुरू लिखके अपनी हाजरी जरूर लगवाओ नमी वीडियो लेके जल्दी ही आमांगे ओदों तक दे लेई वाहे गुर्जी का खालसा वाहे गुर्जी की फते